दोस्तों, मैं रितेश कुमार उपाध्याय मेरे YouTube channel IOCE यानी कि इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर एजुकेशन में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे साथियों, आज हम जानेंगे कि Facebook के profile link को हम कैसे खोज सकते हैं। यदि आपको किसी व्यक्ति को अपने Facebook के profile का लिंक शेयर करना हो तो आप यह कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो हमको यह जानना जरूरी है कि हमें Facebook के profile के लिंक की आवश्यकता पड़ती क्यों है। दोस्तों, यदि आपकी अपनी कोई वेबसाइट है या फिर आप अपने लिए कोई डिजिटल बिजनेस कार्ड बनवा रहे हैं और आप अपने वेबसाइट में, ब्लॉग में या फिर अपने डिजिटल बिजनेस कार्ड में आप अपने Facebook के अकाउंट का लिंक अटैच करना चाहते हैं तो उस समय आपको जरूरत होती है कि आपके पास आपका profile link हो। तो चलिए सबसे पहले हम समझते हैं कि यदि आप मोबाइल यूजर हैं तो आप अपने मोबाइल से अपने Facebook के profile link को कैसे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए मैंने अपने मोबाइल में Facebook के एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है और मैं इस समय अपने अकाउंट में लॉगिन हूँ। अब हमको अपने अकाउंट के profile का लिंक निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे। तो दोस्तों, यदि आप मोबाइल में ऊपर की ओर राइट साइड में अगर आप ध्यान देंगे तो तीन लाइन बनी हुई आपको दिखाई दे रही होगी। सबसे पहले हमें इस तीन लाइन के ऊपर क्लिक करना होता है। अब जैसे ही आप इस तीन लाइन के ऊपर क्लिक करेंगे, आपके सामने मेनू का ऑप्शन दिखाई देगा और उसके ठीक नीचे आपने अपने profile की जो फोटो लगाई होगी वह होगा और आपने अपना नाम अपने Facebook अकाउंट में जो लिखा होगा वह दिखाई देगा। जैसा कि इस समय देख रहे हैं, मेरा नाम और मेरी फोटो यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। तो हमको यहाँ पर अपने नाम के ऊपर क्लिक करना होता है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, आपकी मोबाइल की स्क्रीन कुछ इस तरह से बदल जाएगी। अब यहाँ पर जब आप नीचे की ओर ध्यान देते हैं तो देखिए add to story, edit profile और उसके जस्ट बगल में राइट साइड में तीन छोटे-छोटे डॉट बने हुए दिखाई दे रहे हैं। तो हमें इस थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर नीचे की ओर ध्यान दीजिए, your profile link लिखा हुआ दिखाई दे रहा है और इसके नीचे ये जो लिंक बना हुआ है यह आपके profile का लिंक बना हुआ है। अब इसके ठीक नीचे कॉपी लिंक लिखा हुआ है, आप इसके ऊपर क्लिक कर दें। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, यह जो लिंक है यह आपके क्लिपबोर्ड में कॉपी हो जाती है। अब यदि आप अपने इस लिंक को किसी व्यक्ति को शेयर करना चाहते हैं तो बड़े आसानी से कर सकते हैं। चलिए मैं इसको शेयर करके भी दिखा देता हूँ। तो दोस्तों, इसके लिए मैंने अपने नोटपैड को ओपन किया हुआ है। अब मैं नोटपैड के ऊपर ये जो ब्लिंक करता हुआ आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसके जस्ट बगल में इसी के पास मैं थोड़ी देर तक प्रेस करके रखता हूँ और जैसे ही आप थोड़ी देर तक प्रेस करके रखेंगे, पेस्ट का ऑप्शन हाईलाइट हो जाएगा। आप इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करते ही यह जो Facebook की आपकी profile लिंक है यह कॉपी हो जाती है। अब इसी तरह से आप अपने इस profile के लिंक को व्हाट्सएप के ऊपर, टेलीग्राम के ऊपर यदि किसी व्यक्ति को साझा करना चाहते हैं, बड़े आसानी से कर सकते हैं, या फिर अपने वेबसाइट या किसी और जगह पर इसका उपयोग करना चाहते हैं तो बड़े आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों, हम लोगों ने अभी यह जाना कि यदि आप मोबाइल यूजर हैं तो आप अपने मोबाइल से अपने Facebook के profile की लिंक को कैसे जनरेट कर सकते हैं। लेकिन यदि आप कंप्यूटर यूजर हैं तो चलिए कंप्यूटर यूजर के लिए भी देख लिया जाता है।
तो दोस्तों, इस समय आप हमारे कंप्यूटर में हमारे Facebook के अकाउंट को देख रहे हैं। अब दोस्तों, यदि आपको अपने कंप्यूटर से अपने Facebook के अकाउंट की profile link निकालनी है तो यह निकालना बहुत ही आसान है। यदि आप ऊपर में राइट साइड में ध्यान देंगे तो यहाँ पर देखिए आपका नाम लिखा हुआ दिखाई देगा। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपकी जो profile है वो ओपन हो जाएगी और यहाँ ऊपर साइड में यह जो लिंक दिखाई दे रहा है यह आपके profile का लिंक है। आप इस लिंक को कॉपी करके इसका उपयोग जहां भी करना चाहें बड़े आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि यह जो छोटी सी जानकारी है यह जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी। तो यदि इसी तरह की छोटी बड़ी जानकारी से भविष्य में भी अपडेट रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल IOCE यानी कि इंस्टीट्यूट ऑफ कंप्यूटर एजुकेशन को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब इसी के साथ मैं अपनी इस वीडियो को समाप्त करता हूं। आपने अपना कीमती समय हमें दिया, इसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूं। धन्यवाद। Thank you very much.